अर्थप्रकाश देखने में तमाम भाई बहनों को डॉक्टर स्वास्तिक शर्मा का नमस्कार। प्यारे भाई बहनों, जैसे आपको पता है कि Haryana Vidhasabha का सेशन चल रहा है और इस सेशन में पहले दिन से ही गर्मा गर्मी का माहौल था और आज हरियाणा के इतिहास में ये वो विधानसभा है जो आज एक इतिहास रचने जा रही है। अविश्वास प्रस्ताव लेकर आना विपक्ष का एक राइट होता है, वो हमेशा कहती रहती है, अविश्वास प्रस्ताव लेकर आती है जब उनको लगता है कि सरकार ठीक तरह से काम नहीं कर रही। लेकिन जो मौजूदा स्थिति के अंदर अविश्वास प्रस्ताव आ रहा है, ये बहुत एक चैलेंजेबल है सरकार के लिए कि सरकार वो किस तरह से बचाते हैं और उसकी तैयारियाँ देखिए। सबसे पहले बीजेपी ने चीफ व्हिप जारी कर दिया है, व्हिप जारी कर दिया कि आज सदन के अंदर तमाम जो एमएलए हैं वो उपस्थित रहेंगे। व्हिप का मतलब है कि अगर वो नहीं उपस्थित रहेंगे उनकी विधानसभा सदस्यता तक भी जा सकती है। और उसके बाद कांग्रेस, कांग्रेस पहले दिन से कह रही है कि वो अविश्वास प्रस्ताव वो लेकर आए थे और उन्होंने किसानों के जो, जो तीन कानून है उनको रद्द करने को लेकर ये अविश्वास प्रस्ताव लेकर आए। वो अक्सर कहते रहते हैं कि हम ये जो अविश्वास प्रस्ताव से साबित हो जाएगा कि प्रदेश सरकार के अंदर जो 90 एमएलए हैं इस विधानसभा में हरियाणा प्रदेश की, वो कौन-कौन से किसानों के साथ है, वो छवि स्पष्ट रूप से लोगों की जनता में चली जाएगी। लेकिन कुछ दिन पहले और सबसे पहले अविश्वास प्रस्ताव से पहले आईएनएलडी के एकमात्र विधायक अभय सिंह चौटाला ने पहले ही विधानसभा सदस्य से सदस्यता से अपना इस्तीफा दे दिया किसानों के समर्थन में। और अब आज, आज जो जैसे हमें पता कि महाभारत एक कुरुक्षेत्र में लड़ा गया था, लेकिन आज का जो महाभारत और इस विधानसभा के अंदर लड़ा जा रहा है। और ये सरकार के लिए, जैसे हम सबको पता है कि कांग्रेस जो ये चाहती है कि अविश्वास प्रस्ताव जो है उसके किसानों के पक्ष में जो है वो, वो डालेंगे कि तीन कानून रद्द हों, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की स्थिति भी पूर्ण रूप से क्लियर है। लेकिन यहाँ पर जो सबसे बड़ी स्थिति है, विकट स्थिति है, वो है जजपा की। जजपा के 10 एमएलए हैं और साथ में जो इंडिपेंडेंट एमएलए हैं उनकी, कि अगर जजपा, जजपा जननायक जनता पार्टी जो ताऊ देवीलाल जी के सिद्धांतों पर चलती है, ताऊ देवीलाल जी अक्सर कहते थे लोक राज लोक लाज से चलता है। आज जजपा के लिए भी ये एक अग्नि परीक्षा है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की सहयोगी पार्टी है सरकार के अंदर, लेकिन आज उसको बताना पड़ेगा, अपनी स्थिति प्रकट करनी पड़ेगी कि वो उनके स्टैंड क्या है। जो अक्सर पहले भी हम चाहते थे, लोग भी चाहते थे कि जजपा का स्टैंड क्या है, वो आज काफ़ी हद तक इस विधानसभा के अंदर क्लियर हो जाएगा। और जैसे हमें पता कि हरियाणा, हरियाणा में तीन जो मुख्यमंत्री थे, चौधरी देवीलाल जी और चौधरी भजनलाल जी, चौधरी बंसीलाल जी, आज वो हमारे बीच में नहीं है, लेकिन जो आज ये अग्नि परीक्षा यहाँ पर हो रही है, उनकी आत्माएं भी आकाश में जहाँ भी होंगी, लेकिन इस अविश्वास प्रस्ताव को देखेंगी, क्योंकि उनके घरों से उनके जो वंशज हैं वो आज भी इस विधानसभा के सदस्य हैं। और सबसे बड़ी बात है, चौधरी देवीलाल जी, उनके जो बेटे चौधरी रणजीत सिंह चौटाला इंडिपेंडेंट एमएलए हैं, और उसके बाद उनके परपोत्र Dushyant Chautala deputy chief minister of Haryana है और उसके बाद चौधरी बंसीलाल जी की बात करें तो उनकी पुत्र वधु किरण चौधरी जो एमएलए हैं और चौधरी भजन लाल उनके पुत्र कुलदीप बिश्नोई भी आज इस विधानसभा का हिस्सा हैं। यानी अगर हम देखा जाए आज का जो अविश्वास प्रस्ताव है, जो Haryana की जनता को भी स्थिति प्रकट हो, जैसे ये सभी ऑपोजिशन वाले कह रहे हैं, अभी तक भी कह रहे हैं, और राकेश टिकैत ने जो किसान लीडर है, उन्होंने भी नब्बे एम एल की को ये कहा है कि ये किसानों के पक्ष में साथ खड़े। लेकिन आज का जो स्थिति है Haryana की, क्योंकि Haryana एक कृषि प्रांत प्रदेश है और मैक्सिमम पंजाब के बाद इसका योगदान सेंट्रल पूल में होता रहा है और किसान आंदोलन से भी जो Haryana अनछूता नहीं है, इसमें भी इन्होंने अपना योगदान दिया। लेकिन आज पूरे Haryana के ढाई करोड़ लोग इस अविश्वास प्रस्ताव को देखेंगे और उसके बाद बहुत से, अब यहाँ पर जजपा की बात करेंगे। जजपा ने चूंकि परसों दुष्यंत चौटाला जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कह दिया था कि हम सर, समर्थन करेंगे सरकार का, सरकार कोई खतरा नहीं है, लेकिन फिर भी जो कल जो दो, एक दो वीडियोस आई हैं उनके एमएलओ की, जिससे ये स्थिति स्पष्ट हो रही है कि जजपा के अंदर भी एक कशमकश का माहौल है कि वो किधर जाएं, क्योंकि एमएलओ को अगर वो सरकार के पक्ष में जाते हैं जजपा के, तो उनको किसानों का रोष देखना पड़ेगा, वो जनता के बीच में कैसे जाएंगे। अगर जनता चाहते हो तो सरकार, तो ये बहुत बड़ी बातें हैं जो कुछ हद तक। और इसके बीच में अभय सिंह चौटाला ने ये कल बयान दिया कि इस अविश्वास के प्रस्ताव के बाद मैं तुरंत प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा और सारे चिट्ठे खोलूंगा सरकार के, वो भी पूरी तरह तैयार है। यानी इस विधानसभा के अंदर आज शतरंज बिछ चुकी है और ढाई करोड़ लोग Haryana के ये अविश्वास प्रस्ताव के ऊपर उनकी निगाह लगी हुई है। ये मेरी डॉक्टर स्वास्तिक शर्मा की अभी तक की रिपोर्ट जो विधानसभा के अंदर अभी प्रश्नकाल चल रहा है, उसके बाद दो घंटे बहस होगी, उसके बाद विश्वास प्रस्ताव आएगा और जैसे ही अविश्वास प्रस्ताव आएगा हम अपने दर्शकों को ये बताते रहेंगे। तब तक डॉक्टर स्वास्तिक शर्मा को इजाज़त दीजिए।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Prakash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।